हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel stock experts में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं wipro share से रिलेटेड। wipro share से रिलेटेड आज का न्यूज़ आपके लिए हम लेके आए हैं। दोस्तों आज का डे है सैटरडे और लगभग एक बज के पच्चीस मिनट हो रहे हैं। आज के दिन share market बंद है, बट विप्रो से लेके एक बहुत ही अच्छी खबर निकल के आ रही है। ये न्यूज़ जानने के लिए आप इस वीडियो में बने रहिए, क्योंकि हम आपके लिए ये न्यूज़ बहुत ही अच्छे तरीके से पेश करेंगे। आपको पूरे हिंदी में समझाएंगे कि इस न्यूज़ का मतलब क्या है विप्रो के लिए और आने वाले दिनों में इसका विप्रो पे क्या असर पड़ेगा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दे और सब्सक्राइब कर कर इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों अगर आप देखेंगे तो wipro share कल के दिन तीन सौ उनतालीस रुपये के आसपास आके रुका था, थ्री फोर्टी रुपीज़ के आसपास आके रुका था और इसमें आप देखेंगे तो ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री के आसपास हमें गिरावट देखने को मिली थी। दोस्तों अगर आपको पता नहीं है तो share market हमारा कल नहीं परसों थर्सडे के दिन ही क्रैश हुआ था। अगर आप देखेंगे तो बीएसई में वन थाउजेंड पॉइंट की हमें गिरावट देखने को मिली थी। साथ ही साथ अगर आप एनएसई में देखेंगे तो उसमें भी तीन सौ पॉइंट के आसपास हमें गिरावट देखने को मिली। दोस्तों इसी के वजह से काफ़ी शेयरों में ये नुकसान देखने को मिला और विप्रो भी आप देखेंगे तो वो थ्री एट्टी के आसपास से नीचे आते हुए गिरावट उसमें देखते हुए थ्री फोर्टी पे आके बंद हुआ। दोस्तों बट विप्रो से रिलेटेड एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही है। अगर आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं तो Wipro to acquire American engineering service firm Eximus for eighty million dollar. जी हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं, विप्रो एक नई कंपनी बाय करने जा रही है अमेरिका में। यूएस के अंदर दोस्तों विप्रो एक कंपनी बाय करने वाली है, American engineering service firm Eximus को बाय करेगी एट्टी मिलियन डॉलर में। दोस्तों इस न्यूज़ के बारे में मैं आपको पूरी जानकारी देना चाहूँगा। विप्रो इंडिया की third largest software exporter company है और इसने कैलिफोर्निया बेस्ड एक्सिमस डिज़ाइन एक कंपनी को एक्वायर करने का सोच लिया है जो कि 80 मिलियन डॉलर के अराउंड होगा। दोस्तों 80 मिलियन डॉलर लगभग लगभग 585 टू 590 करोड़ रुपीस होते हैं अगर करंट एक्सचेंज रेट से हम देखें तो। ये विप्रो के लिए बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों। ये नई कंपनी बाय करने वाले हैं एक्सिमस, जो कि एक इंजीनियरिंग सर्विस फर्म है और इससे विप्रो को फ़ायदा होगा आने वाले दिनों में। अगर मैं आपको इनके बैलेंस शीट में लेके आऊँ तो आप खुद बैलेंस शीट में इनके देख सकते हैं। इनके Q three, Q one, Q two और क्यू थ्री का अगर आप रिजल्ट देखेंगे ट्वेंटी ट्वेंटी का तो दो हज़ार तीन सौ तिरालीस करोड़ रुपए क्यू वन में इन्होंने कमाए थे और क्यू टू में दो हज़ार चार सौ आठ करोड़ और आप देखेंगे क्यू थ्री में तो दो हज़ार चार सौ पचासी करोड़। दोस्तों तीनों रिजल्ट्स में आप देखेंगे तो हमें बढ़त देखने को मिल रही है, जिसके वजह से विप्रो के आने वाले दिन में अच्छे प्राइजेस हमें देखने को मिल सकते हैं। ये प्राइस, ये शेयर अच्छा हो सकता है लॉन्ग टर्म के लिए ये शेयर बहुत ही अच्छा हो सकता है, बट दोस्तों share market में इन्वेस्ट करना रिस्की होता है, तो आप सोच समझ के इन्वेस्ट कीजिए। विप्रो से रिलेटेड ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही थी share market में, जो कि विप्रो एक कंपनी एक्वायर करने वाला है एक्सिमस, और ये विप्रो के आने वाले दिनों में बहुत ही अच्छी साबित हो सकती है। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।